Hello friend, welcome back to my channel. आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है। जय माता रानी। तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ मैं बस से, और आप लोग सोचते होंगे कि कैसे ये वीडियो स्टार्ट करिए बस से। तो फ्रेंड, हम लोग ना, मैं, मेरे हस्बैंड और तन्वी ना स्कूटी से बस स्टॉप तक आए और वहाँ पे किसी के घर में हम लोग स्कूटी को रखे हैं और हम लोग कहाँ जा रहे हैं आप मेरे वीडियो में पूरा बने रहेंगे तो आप लोग को पूरा पता चलेगा। और जो जो मेरे चैनल में न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। व्यूज़ बहुत ही कम आ रहा है, तो बने रहिए मेरे वीडियो में। पूरा वीडियो देखेंगे तो आप लोग को पता चलेगा हम लोग कहाँ जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, हम लोग बस में जा रहे हैं। तो फ्रेंड देखिए, फाइनली हम ना शोरूम जा रहे हैं। शोरूम मीन्स हम रहते हैं उधमपुर में और उधमपुर से हम जा रहे हैं जम्मू। शोरूम जा रहे हैं। काफ़ी दिन से मेरे हस्बैंड को ना एक बाइक लेने का मन था, तो हालांकि मेरे हस्बैंड का बाइक है, मेरा स्कूटी है, फिर भी ना मेरा हस-, वो बाइक बहुत मैंने पुराना हो गया था। तो मेरे हस्बैंड को उनका एक मनपसंद बाइक लेने का बहुत दिन से शौक़ था। तो बस फाइनली वो दिन आ गया है और आज के दिन मेरे हस्बैंड ना बाइक ले रहे हैं। तो बस बहुत दिन पहले से ही बाइक का पैसा पे कर दिए थे, पर टाइम ना होने के कारण मेरे हस्बैंड नहीं आ पा रहे थे। तो अभी देखिए आज हम लोग आए हैं और यही है बाइक एवेंजर। तो हस्बैंड को भी बहुत अच्छा लगा और आप लोग को कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए। और माता रानी ऐसे हर किसी को कामयाबी दे, माता रानी हर किसी का इच्छा का चीज़ वो खरीद सके, इतना माता रानी हर किसी को काबिल बनाए। और मेरे हस्बैंड को भी काफ़ी दिन से शौक़ था लेने का, तो फाइनली वो शौक़ उनका पूरा हुआ। माता रानी उनके ऊपर इतना आशीर्वाद दी कि वो अपना इच्छा को पूरा कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड हम लोग ना बाइक इधर हमारा रेडी हो चुका है, फिटिंग हो चुका है शोरूम में। उसके बाद ना मेरे हस्बैंड ना बैठ के एक बार ट्राई कर रहे हैं कि उनको कैसा लगेगा, कंफर्टेबल लग रहा है कि नहीं लग रहा है बोल के। उसके बाद देखिए मेरे हस्बैंड इधर बैठ के ट्राई करेंगे उनको कैसा लग रहा है बोल के। तो फ्रेंड हम लोग ना आए थे जम्मू बाइक लेने के लिए और अभी बाइक वाइक लेके ना हमने डिसाइड किया था कि तन्वी का बर्थडे भी आ रहा है तो हम लोग जम्मू से उसके लिए ड्रेस व्रेस शॉपिंग कुछ करेंगे बोल के। बट ना बाइक को लेते लेते इतना टाइम हो गया था ना कि हम लोग शोरूम से निकलते निकलते लगभग शाम हो गया था और हम लोग ना कुछ खाए भी नहीं थे। तो ये शोरूम है, तो हम लोग कुछ खाए भी नहीं थे, तो बहुत ज़ोर से भूख लग रहा था। तो सारा हमारा प्लानिंग चौपट हो गया और हम लोग ना शॉपिंग नहीं कर पाए। खैर कोई बात नहीं, अभी तन्वी का बर्थडे थोड़ा टाइम है तो हमने सोचा कि आराम से कर लेंगे बोल के। तो बस हम ना एक रेस्टोरेंट आ गए हैं। तो फ्रेंड अभी ना नवरात्रा चल रहा है, नवरात्रा में मैं लहसुन प्याज नहीं खाती हूँ, हस्बैंड और तन्वी खाते हैं। घर में तो नहीं बनता है, बट वो लोग कहीं बाहर जाने से खा लेते हैं। और घर में मैं बिल्कुल भी नॉनवेज की लहसुन प्याज नहीं खा रही हूँ। तो यहाँ पे क्या है ना, जम्मू उधमपुर में आप बिना लहसुन प्याज का ना रेस्टोरेंट में ऑर्डर दे सकते हैं। तो बहुत सारा चीज़ बनता है लहसुन प्याज में। वो लोग पूछते हैं कि आपको लहसुन प्याज खाना है कि नहीं, और जिसको नहीं भी खाना हो पहले से ऑर्डर दे देते हैं। और यहाँ पे जो समोसा भी है ना, बिना लहसुन प्याज का बनता है। हर दुकान में, हर जहाँ पर भी जाएंगे ना, बिना लहसुन प्याज का समोसा बनता है, पानी पूरी मिलता है। तो ये चीज़ एक मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे कि नवरात्रा के टाइम में ऐसा होता है यहाँ पे। तो हमने खूब ज़ोर से भूख लगा था, हमने खाना वाना खा लिया, बहुत ही अच्छा टेस्टी खाना था। और खाना खा लेने के बाद हम लोग ने सौंफ लेके सौंफ भी खाया <laughs> और खा के बस हम लोग बाहर निकल रहे। रेस्टोरेंट भी बहुत अच्छा था। तो अभी ना हम लोग को थोड़े ही दूर में दिखा आइसक्रीम का शॉप, वही रेस्टोरेंट के सामने उन्हीं का ही शॉप था। तो बस वहाँ गए तो वहाँ देखे इतना वैरायटी का, मतलब कि थर्टी वैरायटी का वहाँ पे फ्लेवर था। कोई भी फ्लेवर का खा सकते हैं। तो तन्वी ना तीन फ्लेवर का ली, आ, क्या ली, स्ट्रॉबेरी ली और वैनिला ली और ब्लूबेरी ली, नहीं चॉकलेट ली, ब्लूबेरी ली और स्ट्रॉबेरी ली, तीन फ्लेवर का तन्वी ने लिया। और मैंने मैंने लिया, मैंने क्या लिया, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन फ्लेवर का आइसक्रीम। तो मैं ना कभी नहीं खाई थी, तो यहाँ पे देखी कि गुलाब जामुन फ्लेवर का आइसक्रीम मिल रहा था, तो मैंने वो लिया। और हस्बैंड लिए, हस्बैंड क्या लिए, क्या लिए, हस्बैंड भी कुछ अलग ही फ्लेवर का लिए, मुझे याद नहीं आ रहा है उस समय। और मैं तो ली गुलाब जामुन फ्लेवर और वैनिला ली, ये दो ली। बट अच्छा लगा कुछ एक नया, ये गुलाब जामुन फ्लेवर का था, उसमें बीच बीच में ना गुलाब जामुन का पीस आ रहे थे, तो अच्छा लगा खाने में। तो हम आइसक्रीम खाएं, फिर बाहर निकले। तो ठंड तो यहाँ पे काफ़ी है, फिर भी हम लोग आइसक्रीम खा रहे हैं। और देखिए ये मेरा गुलाब जामुन फ्लेवर का था, बीच में छोटा छोटा एक टुकड़ा आ रहा था गुलाब जामुन का। और तन्वी भी इधर खा रही है तीन फ्लेवर का, हस्बैंड भी कुछ एक अलग फ्लेवर का खा रहे थे। तो बस हम लोग का यही चला आज का दिन हमारा ऐसे ही बीता। हम लोग गए, खाना वाना भी रेस्टोरेंट में खाया, आइसक्रीम भी खाया, बहुत मज़ा आया। ऐसे ही करते करते काफ़ी शाम भी हो गया था और हम लोग को घर जाना था। ठंड लग रहा था, हम स्वेटर भी लगा के नहीं आए थे, क्योंकि हम जब निकले थे ना तो धूप था और आते आते ना ठंड मैंने धीरे धीरे ना शाम हो रहा था तो ठंड भी लग रहा था, बट आइसक्रीम देखे तो खा लिए, बुखार हो गला पकड़ा ये पकड़ेगा ये नहीं सोचे और हम खा लिए, पर कुछ नहीं हुआ, माता रानी की कृपा से हम लोग को जुकाम उखाम नहीं हुआ। और अभी हम लोग जा रहे हैं घर, काफ़ी लेट भी हो गया, घर जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, तो बने रहिए मेरे वीडियो में। और आज का पूरा मतलब कि हम लोग का दिन कैसा बीता आप लोग के साथ मैं शेयर करी। और इधर मंदिर में नवरात्रा भी हो रहा है, इससे पहले वाला वीडियो में मैं आप लोग को दिखाई थी। तो और भजन कीर्तन भी हो रहा है मंदिर में, और मैं भी माता रानी का कीर्तन रखी हूँ और बहुत लोगों ने भजन कीर्तन रखा है मंदिर में, और हम लोग डेली जाके डांडिया भी करते हैं। वो सब का वीडियो भी धीरे धीरे मैं आप लोग को डालते रहूँगी, आप लोग देखते रहिएगा। टाइम ही नहीं होता है कि वहाँ मंदिर में जाके भी मैं माने हर चीज़ आप लोग को दिखाऊँ बोल के अच्छा भी नहीं लगता है। पर मैं जब कीर्तन रखूँगी ना, उस दिन मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और हो भी रहा है मंदिर में कीर्तन, वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और डांडिया भी हम लोग कैसे कर रहे हैं वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। हम लोग सीखते भी हैं डांडिया घर में, माने लेडीज़ लोग सारे बिल्डिंग में हम लोग सीखते हैं, ताकि वहाँ जाके हम लोग मंदिर में अच्छे से करेंगे। और हर दिन मंदिर में हो रहा है। तो ठीक है फ्रेंड, हम लोग का वीडियो ना कैसा लगा आपको बताइएगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक कमेंट करिएगा और सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल को। आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे ना तो मुझे भी वीडियो बनाने को अच्छा लगेगा, कि मेरा व्यूज़ ना बहुत कम आ रहे हैं तो मन ही नहीं करता वीडियो बनाने के लिए। पर प्लीज़ सपोर्ट करिए मुझे, तो और भी अच्छा अच्छा मैं दिखाऊंगी, नवरात्रा का पूरा जर्नी दिखाऊंगी। अभी और क्या क्या होने वाला है। हम लोग भंडारा भी रखे हैं लास्ट दिन में। तो बस हम लोग अभी घर के लिए निकल गए हैं और धीरे धीरे ना ठंड बढ़ रहा था, बहुत ही ज़्यादा ठंड लग रहा था बाइक में, पर घर तो जाना पड़ेगा। और देखिए, जो उधम जम्मू से उधमपुर के तरफ जाते हैं ना तो ये ब्रिज सब आता है। तो मैंने कैसा सुरंग करके अंडरग्राउंड करके ये रोड सब बनाया गया है, तो बहुत अच्छा बनाया गया है। तो मैं मेरा जहाँ स्कूटी रखी हूँ पहुँच गई हूँ। अब हस्बैंड और तन्वी जाएंगे बाइक में, मैं अपना स्कूटी लेके जाऊँगी घर। तो फ्रेंड रखती हूँ, बाय।